हेलो एंड welcome दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बढ़िया होंगे। और आज निफ्टी की एक अच्छी मूवमेंट को देखते हुए ने अगर निफ्टी की ये मूवमेंट आज कैप्चर की होगी तो आपको बहुत अच्छा एक पॉइंट मिले होंगे यहाँ पर। और जैसे हर बार की तरह ये हमारी कुछ मूविंग एवरेज जो है, हम जैसे आप, मैंने अपने चैनल के ऊपर एज अ दो दो से तीन स्ट्रेटजीज़ बताई हुई हैं, हम इन्हें ही बस फॉलो करते हैं। और इनके साथ ही हम जो देखिए चौवालीस मूविंग एवरेज जो है हम डेली में और जो है पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर, जो अभी पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है, यहाँ पर एज अ निफ्टी में यूज़ करते हैं, only for Nifty, not for bank Nifty. और बैंक निफ्टी में हम, बैंक निफ्टी में दोस्तों हम यूज़ करते हैं फाइव ई एम में, और इसके साथ साथ stocks में भी, stocks में भी फाइव ई एम ए को हम यूज़ करते हैं। तो इसे यूज़ करने का फ़ायदा दरअसल ये होगा, और एक रही जो STRATEGY वो बोलिंजर बैंड के बारे में थी। तो बोलिंजर बैंड को हम हर एक चीज़ के अंदर लगा कर देखते हैं, चाहे वो निफ्टी बैंक निफ्टी हो चाहे स्टॉक हो, हम उसके अंदर इसे लगा कर देखते हैं। तो ये तो बात रही दोस्तों इसकी STRATEGY की। और यहाँ पर जो चौवालीस मूविंग एवरेज अभी एक्टिव है यहाँ पर, अगर आपने इसको देखा होगा तो ये यहाँ से इसने सपोर्ट लिया था आखिरी के टाइम पे, कुछ मोमेंटम बनी और किसी ने ली नहीं ली, डजेंट मैटर। यहाँ पर इसका कोई, यहाँ पर इसका कोई जो है तुक नहीं बनता है बैठने का, मतलब बाइंग करने का। यहाँ पर आप देखिए यहाँ से इसने एक सेलिंग आई, सेलिंग आने के बाद एसएल रखा होगा, यहाँ से बाइंग लो क्रॉस, बट आखिरी का समय किसी ने बाइंग नहीं की होगी इस STRATEGY के अंदर, आखिरी के अंदर, आखिरी में बाइंग नहीं करते। तो यहाँ पर ओपन हुई, एक परफेक्ट सपोर्ट बना यहाँ पर, और यहाँ से इसने जो ये रखा और इसी के हाई का हमने एसएल रखा, और जो इसकी बाइंग करी ये कल के लो को जब इसने क्रॉस किया ना अठारह तीन सौ तीस, इसने जब क्रॉस किया तब हमने इसकी यहाँ से ये एंट्री जो है ले ली। जब इसने यहाँ से इसको क्रॉस किया और यहाँ से अभी भी जो है ये पोजीशन जो चल रही है, और इसके यहाँ से हमें अच्छे खासे जो पॉइंट हैं, मूव हैं, वो कैप्चर हुए हैं। हो सकता है ये देखिए मैं आपको दिखाई दूँ एक बार, हो सकता है ये एक मेजर लेवल को जो है तोड़ दे। यहाँ से आप देखिए इसको, ये एक मेजर लेवल हमें यहाँ से जो दिखाई देता है, यहाँ से ये एक मेजर लेवल दिखाई देता है यहाँ से, और दूसरी जो गैप फिलिंग की प्रोसेस रहेगी वो यहाँ तक की रहेगी, बट अगर ये यहाँ से ही इसको इस लेवल तक आ सके, हो सकता है ये मोमेंट अभी देखने के लिए मिल जाए। तो अभी जो है अट्ठारह दो सौ का जो क्या हाल चल रहा है अभी आपको एक बार हल्की सी नज़र डलवा देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ओ माय गॉड, ये देखिए ये एकदम भागती हुई चली गई। अट्ठारह दो सौ की काल पंद्रह मिनट तीन कैंडल छो, छोड़ने के बाद चौवन पर माल उठाया। पंद्रह मिनट का मतलब चौवन पर फिफ्टी फोर पर माल उठाया लमसम। और उसके बाद अभी हम सेवेंटी सेवन पॉइंट पच्चीस की या पंद्रह की राइड कर रहे हैं, तो अभी ये और ज़्यादा चली जाएगी। और अगर एक बार हम बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी में आज हमें फाइव ई एम ए के ऊपर एक भी trade नहीं मिली दोस्तों। फाइव ई एम ए के अंदर एज अ पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में ये देखिए ये कर लिया फाइव। यहाँ पर इसने क्या किया, एस एल खाया और भाग गई। पर अगर आप देख पा रहे होंगे इसको, देखिए ये बनाया बेयरिश इनगल्फिंग, और इसके बाद एक बड़ी कैंडल, एक छो एक छोटी कैंडल, एक बड़ी कैंडल, उसके बाद ये डाउन ट्रेंड का मूव, अच्छा खासा शार्पनेस यहाँ पर दिखाई दिया। शार्पनेस आने के बाद इसने यह अभी अच्छे खासा मूवमेंट में चल रहा है, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर इसने फेस से यही किया, ये इसका लो क्रॉस किया था इसने, ये जोन बनाया यहाँ पर थोड़ा थोड़ा साइडवेज मूवमेंट देने के बाद इसने down trend cross down cross कर दिया। बट यहाँ पर हमने कैंडल स्टिक के ऊपर एज ए कोई मूवमेंट नहीं ली। H D F C bank को देख सकते हैं आप नौ परसेंट, सोलह परसेंट, रिलायंस छः परसेंट, बस कोटक बैंक जो है थोड़ी सी हल्की सी सपोर्ट कर रहा है इसको, वरना ई एम ए अगर एंट्री देती हमें यहाँ पर तब अच्छा एक अच्छा प्रॉफिट चल रहा होता बैंक निफ्टी के अंदर। बट हमने क्या किया, हमने निफ्टी के अंदर एक दूसरी STRATEGY लगाई पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम वाली, और ये देखिए मूविंग एवरेज ने आज बड़ा अच्छा साथ दिया दोस्तों। तो ये थी आज की एनालिसिस, और आशा करता हूँ कि आपको ज़रूर ये वीडियोस जो हैं पसंद आ रही होंगी। और प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को, और अगर आपने दूसरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप उसे भी सब्सक्राइब कीजिए, मैं वहाँ पर लाइव आता रहता हूँ। तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे इस चैनल को। थैंक यू दोस्तों।